कोरोना संकट की वजह से पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं पर बहुत बुरा असर पड़ा है। पूरी दुनिया के शेयर बाजारों में भारी गिरावट आई है। साथ ही दुनिया भर के अमीरों की संपत्ति को भारी नुकसान हुआ है। हालांकि कुछ अमीर ऐसे भी हैं जिनकी संपत्ति में इजाफा भी हुआ है। Facebook के संस्थापक मार्क जुकरबर्ग उनमें से एक है। पिछले दिनों मार्क जुकरबर्ग एक दूसरी वजह से भी भारत में चर्चा में थे। उन्होंने देश की सबसे बड़ी टेलीकॉम कंपनी रिलायंस जियो में करीब 44,000 करोड़ का भारी निवेश किया है। वे अब जियो के 10% हिस्सेदार बन चुके हैं। कोरोना संकट में भी Facebook के संस्थापक मार्क जुकरबर्ग की संपत्ति में तेज इजाफा हुआ है। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के मुताबिक पिछले 2 महीने में उनकी संपत्ति में करीब 30 अरब डॉलर का इजाफा हुआ है। मार्च में उनकी कुल संपत्ति 57.5 अरब डॉलर थी। अभी उनकी संपत्ति करीब 87.5 अरब डॉलर है। ताजा रैंकिंग में वे विश्व के तीसरे सबसे अमीर शख्स हैं। अभी वे बर्कशायर हैथवे के चेयरमैन वॉरेन बफेट से भी आगे निकल चुके हैं। जब से Facebook ने अपनी ऑनलाइन शॉपिंग फीचर शॉप्स की शुरुआत की है, उसके शेयर की कीमत ऑल टाइम हाई पर पहुंच गई है। Facebook के एक शेयर का भाव $230 पर पहुंच गया है। कोरोना के कारण पूरी दुनिया में लोग वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं। ऐसे में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ गई है। पिछले 2 महीने में Facebook ने वीडियो कॉल की सुविधा को अपडेट किया है। जूम ऐप को टक्कर देने के लिए उसने हाल ही में Messenger Rooms फीचर को शुरू किया है। इसमें एक साथ 50 लोग वीडियो कॉलर पर बात कर सकते हैं। Messenger Rooms की खासियत यह है कि अगर आप व्हाट्सएप या इंस्टाग्राम भी इस्तेमाल करते हैं तो वीडियो कॉल से जुड़ सकते हैं। इसके लिए Facebook आईडी होना जरूरी नहीं है। ये नियम कॉल के होस्ट पर भी लागू होता है जो कॉल की शुरुआत करता है। यानी कोरोना संकट का फायदा उठाने में Facebook पीछे नहीं रही। Facebook ने मांग के हिसाब से प्रोडक्ट लॉन्च किए जो समय की मांग है। यही वजह है कि मंदी के माहौल में भी मार्क जुकरबर्ग की संपत्ति में तेज इजाफा देखने को मिला है। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि आने वाले समय में जब Facebook शॉप्स पूरी तरह से दुनिया के बड़े बड़े देशों में लॉन्च हो जाएगा तो Facebook का फायदा और भी तेजी से बढ़ेगा।